राजियो गांदी अभियांत्री की महाविद्याले में कारिरत कर्मी ने अपने निवास्थान पर आत्मत्या की। मुरुत्तक के भाई ने महाविद्याले को आत्मत्या के लिए जिम्यदा ठहराया। मगर महाविद्याले प्रशाशन ने सारे आरोपों को बेवुनियात बताय इस आत्मात्या के समन में मृत्तक के भाई ने महाव्ध्यय प्रशाशन को जिमेदा थराया है तो सुनिए इस संदर में मृत्तक के भाई ने कया कहा पर रोड़ स्वाफ चल्चेशना राजी गणी इंजर्चा। सब्सक्राइब दूसरी ओर राजियो गांधी अभियंतर की महाविजाल है कि प्राचार डाक्टर जफर खान ने वृतक के भाई दोरा लगाये गए सारे आरुपों को बिभुनियाद बताया तो उन्होंने किस प्रकार से इन सारे आरुपों का खंडन किया आप सुए सुनी उनी की जवानी 2019 तक लगबख 25 कारण बता नोटिस पत्रों ने दिये जा चुके थे और उसके बाद में भी मैं आपका बताना चाहूंगा कि 16 अगस से 16 अगस 2019 से लेकर 8 नवेंबर 2019 तक तक तो वो कालेज में नहीं आये कभी भी और उसके चलते आखिर में मैनेजमेंट नहीं निर्ने लिया कि इतना बोलने के बाद में इतना उन्हें मनाने के बाद में भी अगर वो कालेज में नहीं आते हैं तो मैनेजमेंट नहीं टर्मिनेट करने का निर्न से पुशाज मानसी प्तरास में थे ऐसी बिल्कुल भी बात नहीं है मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैंने आज ही जो स्टेट्मेंट उनका निकाला है एकाउंट सेक्शन से तो मुझे ये पता चला है कि उनकी टोटल सैलरी जो कॉलेज के तरफ निकल रही थी वो है करीब 29, 36,000 रुपए और उन्होंने कॉलेज से जो एडवांस लिया है वो है 36,136 जैने इस तरीके से कॉलेज के ही 7,090 रुपए ब्रह्मा नंद जी के तरफ निकलते हैं इसके अलावा जो है तीन दिन पहले मुझे जो हमारी क्रेडिट कोपरेटिव सोसाइटी कॉलेज की उन्हों इस तरीके से दीके पूरी बाते जो है मैंने आपको साफ कर दी कि ना कॉलेज के तरफ उन्हें पैस्ब, उननका कोई किसी किसम का पैसा है और नहीं किसी भी तरह की का, दीकि यि मैनेज्मेंट जैसी है, कभी भी हमने वहने, और नहीं आए तो छोड़ी ए पिस levels के धमारी क उनके भाई को इस तरीके की बाते बता कर जो है कॉलेज के विरोध में एक माहुल खड़ा करने का प्रयास कर रहा है लेकिन मैं अर्दम इस बात को मानता हूं कि सच्चाई जो है वो अंत में जो है सबी के सामने आएंगी और मैं जितनी भी बाते आपको बता रहा हूं पूरी का निवेदन है कि आप कॉलेज की स्थीजी को समझे और हमें जो है सही होते दन्यवाद